नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। लोकसभा चुनाव के बाद एक चर्चा तेजी से हो रही है कि अगला भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष कौन होगा। जेपी नड्डा का कार्यकाल समाप्त होने वाला है और उसको लेके नामों की चर्चा तेज हो गई है, जहां मोदी और शाह ने नामों के ऊपर जो है मोहर लगा दिया और इस बार भारतीय जनता पार्टी की कमान जो है वो किसी महिला के पास होगी। आपको उस महिला का नाम भी बताएंगे, लेकिन आपको ये बता दें कि जेपी नड्डा का कार्यकाल खत्म हो चुका है और नए अध्यक्ष की तलाश जारी है। भाजपा में एक व्यक्ति एक पद की परंपरा है। वैसे भी नड्डा के कार्यकाल को विस्तार देकर उन्हें भाजपा का अध्यक्ष बनाए रखा गया था। भाजपा अध्यक्ष नड्डा का 3 साल का कार्यकाल जनवरी में ही पूरा हो गया था। लोकसभा चुनाव को देखते हुए उन्हें 6 महीने की विस्तार दिया गया था। अब नड्डा के उत्तराधिकारी की तलाश जो है जोरों शोरों से है। अब देखना होगा कि आखिरकार ये कमान किसके पास जाती है। लेकिन सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है, इस मीटिंग के बाद किसी महिला को ही भारतीय जनता पार्टी की कमान दी जाएगी। 5 नामों की चर्चा हो रही है। लोकसभा चुनाव 2024 में भाजपा ने हरियाणा, महाराष्ट्र खराब प्रदर्शन किया था। इन दोनों ही राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में नए अध्यक्ष के सामने पद संभालते ही दोनों राज्य में सत्ता बचाने की चुनौती होगी। सूत्रों के मुताबिक इसको लेके हाल ही में भाजपा की उच्च स्तरीय बैठक हुई है, जिसमें कई नामों पर चर्चा हुई है। कहा जा रहा है कि इस बैठक में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पदाधिकारी भी शामिल हुए थे। सूत्रों के अनुसार पहली बार भाजपा किसी महिला नेता को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना सकती है। भाजपा के पास अगले अध्यक्ष के लिए दावेदारों की कमी नहीं है। ऐसे तमाम बड़े नेता हैं जिन्होंने चाहते थे कि वो अध्यक्ष बने, लेकिन इस बार कोई महिला ही बनेगी। भावी अध्यक्ष के चयन में सबसे अहम होगा उसका राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ाव। रिपोर्ट के अनुसार पार्टी मजबूत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और बैकग्राउंड भी देख रही है और जिनका दलित, ओबीसी या महिला नेता को अध्यक्ष बना सकती है। दिल्ली में वरिष्ठ नेता और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के घर पर 5 घंटे लंबी बैठक चली है। इस बैठक में भाजपा के साथ साथ आपको बता दें कि कई पदाधिकारी भी मौजूद थे। इसमें नए राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर मंथन किया गया है। इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, महासचिव संतोष संघ महासचिव आपको बता दें और भी अरुण कुमार भी शामिल थे। जहां सीधे तौर पे इस बार जो भाजपा है अपनी कमान जो है महिला के हाथ में देगी। जेपी नड्डा का कार्यकाल जनवरी में ही समाप्त हो गया था, लेकिन लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए उनके कार्यकाल को 6 महीने बढ़ा दिया गया था। लेकिन अब नए अध्यक्ष की होड़ तेज हो चुकी है और इस मैराथन में इस बार महिलाएं आगे दिख रही है और देखना होगा कि वो कौन से नाम होगी जिस पर मोदी और शाह जो है मोहर लगाएंगे और वो कौन सी महिला होगी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनती है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।